हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की maths से चैप्टर नंबर टेन एक्सरसाइज टेन पॉइंट थ्री का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है। इस video में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस video को ध्यान से देखिए और अंत तक देखिए, ठीक है। चलिए इस video को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया, draw different pair of circles, how many points does each pair have in common, what is the maximum number of common points. तो इसमें हमें बोला है कि पेयर मतलब होता है दो, है ना। तो हमें दो दो के circle ड्रॉ करके अलग-अलग पोजीशन में अलग-अलग तरीके से ये देखना है कि क्या कोई पॉइंट कॉमन मिल रहा है। common पॉइंट का मतलब होता है कि दोनों circle एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं जिस पॉइंट पे, वो हमारा common पॉइंट होता है। तो क्या कोई दो circle कहीं पर भी इंटरसेक्ट कर रहे हैं, कर रहे हैं तो कितने पॉइंट पे कर रहे हैं, और नहीं कर रहे हैं तो कितना होगा, ठीक है। तो चलिए हम शुरू करते हैं इसको। Solution, let's draw different pair of circle in different position as shown below. So let's draw different pair of circles in different position as shown below. यहाँ पर हम अलग-अलग पेयर circle ड्रॉ करेंगे अलग-अलग तरीके से, तो क्या मिलेगा हमें। फर्स्ट देखो, एक तो ये हो सकता है कि ये circle जो है एक ऐसे बना हुआ है और एक ऐसे बना हुआ है। ये दोनों circle एक दूसरे को कहीं भी इंटरसेक्ट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। ये दोनों circle कहीं भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं कर रहे हैं, इसलिए इनके बीच में कोई भी common पॉइंट नहीं होगा। आंसर होगा they have no any point common, इनमें कोई भी पॉइंट कॉमन नहीं होगा, ठीक है। एक तो केस हमें यह मिलेगा। दूसरा क्या हो सकता है, सेकंड कंडीशन। सेकंड कंडीशन ऐसा हो सकता है जैसे मान लीजिए हमने एक circle बनाया हुआ है और इसी के अंदर हम कोई दूसरा circle बना दें, वो हो सकता है कि सेम सेंटर हो या डिफरेंट सेंटर हो, लाइक दिस, ठीक है। एक circle के अंदर दूसरा circle बना दें, इसको बोला जाता है कंसेंट्रिक circle, ठीक है। एक circle के अंदर जब दूसरा circle होता है तो उसे क्या बोला जाता है, कंसेंट्रिक circle. तो यहाँ पर क्या है, देखो ये हमारा कंसेंट्रिक circle है, एक बड़े circle के अंदर एक छोटा circle है। क्या ये circle कहीं भी किसी भी पॉइंट पे एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं? नहीं, तो यहाँ पर कोई भी पॉइंट कॉमन नहीं होगा। तो इसका भी आंसर होगा they have no any point common, they have no any point common, common. ठीक है, ये दो आंसर तो हो गए हमारे। अब और क्या कंडीशन बन सकती है, देखो जो थर्ड केस है हमारा, उसमें हम ऐसे बना सकते हैं कि मान लीजिए ये हमारा एक circle है और इसके बाउंड्री से टच कराते हुए हम दूसरा circle ड्रॉ कर दें। तो यहाँ पर देखो इन दोनों circle में हम ये देखेंगे कि ये दोनों एक दूसरे को इस पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, यानी ये एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे they have only one point common, one point common. ठीक है, इसी प्रकार से जो फोर्थ केस हमारा बन सकता है वो क्या बन सकता है, देखिए मान लीजिए कि हमारा ये एक circle है और इसके अंदर हम दूसरा circle को ड्रॉ कर दे रहे हैं, तो ये इस पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहा है, ये भी एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहा है एक दूसरे को। तो यहाँ भी they have only one point common. ठीक है, तो एक बार आप इसको देख लीजिए। फर्स्ट केस में क्या है कि ये दोनों circle अलग-अलग हैं, कोई भी पॉइंट इंटरसेक्ट नहीं कर रहा, इसलिए they have no any point common. इसमें क्या है, एक circle के अंदर दूसरा circle है, यहाँ भी कोई भी circle किसी दूसरे circle को इंटरसेक्ट नहीं कर रहा है, इसलिए they have no any point common. यहाँ पर हम देखेंगे कि ये दोनों circle एक दूसरे को एक पॉइंट पर, इस एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, इसलिए they have only one point common. Fourth case में हम देखेंगे कि ये हमारा बड़ा circle है, इसके अंदर छोटा circle है और ये इसके बाउंड्री पर कहीं भी एक पॉइंट पर टच कर रहा है, they have only one point common. तो इसको आप राइट डाउन कर लीजिए या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एक केस हमारा और बनता है, इसको हम डिस्कस करेंगे इसके बाद। जो हमारा लास्ट वाला केस बन रहा है फिफ्थ वाला, यहाँ पर कुछ ऐसा बनेगा कि एक circle हमारा ऐसे है और दूसरा circle इसको ऐसे इंटरसेक्ट कर रहा है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि ये इस पॉइंट पर और इस पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहा है। तो यहाँ पर ये दोनों circle एक दूसरे को दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो इसीलिए यहाँ पर टू पॉइंट common होगा। They have two points common. Okay, they have two points common. तो इस प्रकार से आपने देखा draw different pair of circles, how many points they have common. तो जो फर्स्ट क्वेश्चन था how many point they have common, वो हम ऑलरेडी राइट करके आ चुके हैं। अब जो सेकंड क्वेश्चन है कि maximum number of point in common, तो यहाँ पर maximum number of point in common मैं राइट कर देता हूं। दस They have maximum number of point in common is 2. Thus they have maximum number of point in common is 2. लेकिन मैं आपको यहाँ पर बता देता हूं कि minimum number of common point कितना होगा। तो यहाँ पर जो minimum number of common point होगा वो होगा 0, ठीक है। मैक्सिमम कितना होगा? 2, यानी कि 2, maximum is 2, minimum is 0। सो आप इसको राइट डाउन कर लीजिए या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।